हेलो दोस्तों, आज का हमारा चर्चा का विषय है भारत का पहला smog टावर। आइए देखते हैं यह चर्चा में क्यों है। हाल ही में Delhi के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने राष्ट्रीय राजधानी में भारत के पहले smog टावर का उद्घाटन किया है। इसे बढ़ते वायु प्रदूषण से निपटने में मदद करने के लिए कनॉट प्लेस इलाके में लगाया जा रहा है। पर्यावरण मंत्री गोपाल राय के अनुसार यह लगभग एक किलोमीटर के दायरे में वायु गुणवत्ता में सुधार के लिए 20 मीटर लंबा ढांचा है। यह मानसून के मौसम के बाद पूरी क्षमता से कार्य करेगा। इस टावर की लागत 20 करोड़ रुपए है। इसे Delhi सरकार द्वारा वित्त पोषित किया गया है। smog टावर एक संरचना है जिसे वायु प्रदूषण कणों को कम करने के लिए बड़े पैमाने पर वायु शोधक यानी एयर प्योरीफायर के रूप में काम करने के लिए डिजाइन किया गया है। कनॉट प्लेस में smog टावर हर सेकंड में 1000 क्यूबिक मीटर हवा को शुद्ध करने में सक्षम होगा। Delhi देश और दुनिया भर में सबसे प्रदूषित शहरों में से एक है और पिछले कुछ वर्षों में इसकी वायु गुणवत्ता में काफ़ी गिरावट आई है। टाटा प्रोजेक्ट्स लिमिटेड यानी टीपीएल ने आईआईटी Delhi के सहयोग से और आईआईटी बॉम्बे की तकनीकी सहायता से smog टावर का निर्माण किया है। राष्ट्रीय भवन निर्माण निगम यानी एनबीसीसी इंडिया लिमिटेड को परियोजना प्रबंधन सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है।